नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के संदर्भ में आज हम आपके लिए एक और चमत्कारिक पौधा लेकर आए हैं। ये जो आप छोटा सा पौधा देख रहे हैं, ये बरसात के मौसम में प्रायः सर्वत्र मिलता है और इस पौधे का नाम है वन मेथी। जी हाँ दोस्तों, ये जंगलों में, खेत में, खलिहानों में, आसपास बेकार पड़ी भूमि पर यह मिल जाती है, इसलिए इसका नाम वन मेथी है। ये इसके फूल हैं और ये इसकी पत्तियाँ हैं। अभी इसमें बीज नहीं आए हैं, जब बीज आएंगे तो मैं उस, उस बीजों से भी आपको परिचित करा दूंगा। ये वन मेथी है और ये बहुत ही अच्छी औषधि गुणों से भरपूर है। ये आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों में अग्रणी स्थान रखती है। दोस्तों, इस वनमेथी का प्रयोग करके आप अपनी अनेक बीमारियों को ख़त्म कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस तरीक़ा के नए नए वीडियो देखने के लिए आज ही और अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके बाद नीचे जो घंटी बन के आएगी उसको भी दबा दें ताकि आपको नई नई जानकारी समय समय पर प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों, जो ये वन मेथी है, इसका प्रयोग आप कहाँ और किस तरीक़ा से करेंगी वह आज मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आप इस वन मेथी की भली भांति पहचान कर लीजिए। ये वन मेथी सर्वत्र मिलती है, जंगलों में पाई जाती है और ये बहुत ही अच्छी है। आप इसको उखाड़ के मत फेंकिए, इसका संग्रह करिए और औषधि गुणों से इसका लाभ पाइए। दोस्तों, यह जो वन मेथी है यह दुग्धवर्धक है। जी हाँ दोस्तों, माताओं बहनों को जब डिलीवरी हो जाती है तो डिलीवरी के बाद शिशु को पिलाने के लिए जिसमें दूध कम निकलता हो या दूध बिल्कुल ना निकलता हो, तो स्तनों में दूध की वृद्धि करने के लिए आप इस वनमेथी का प्रयोग कर सकते हैं। तो वनमेथी का प्रयोग करके आपकी दुग्ध में वृद्धि हो जाएगी। आप उसमें प्रयोग कैसे करेंगे? जो ये पत्ते दिखाई दे रहे हैं, तो दुग्ध वर्धन के लिए आप इस पत्तों को तोड़ लीजिए और इस पत्तों को तोड़ करके आप गाय के दूध में इसको खूब पीसिए। ये गाय के दूध में नहीं पीसना है तो इनके पत्तों को तोड़ लीजिए और वैसे ही आप बगैर पानी डाले इसको खूब पीसिए। जब चटनी से भी महीन पिस जाए तो फिर कपड़े की सहायता से इसको निचोड़ लीजिए और जो रस प्राप्त हो उस रस में जैसे आप 10 मिलीग्राम इसका रस पीते हैं तो 10 मिलीग्राम में आप 100-200 ग्राम गाय का दूध ले लें। वह अगर आप इसका सेवन करते हैं साथ में खाना खाने के बाद या खाली पेट किसी भी समय ले सकते हैं इसको, तो ऐसा प्रयोग आप का जो स्तनों में है वह दुग्ध की वृद्धि कर देगा और आपके शिशु की अच्छी तरीक़ा से परवरिश हो जाएगी। इसके साथ साथ दोस्तों, इसके पत्तों का जो ताज़ा रस है, अगर आप एक चम्मच इसके पत्तों का रस और एक चम्मच शहद मिलाकर अगर आप सेवन करते हैं तो यह खांसी को भी बहुत अद्भुत है। अपने छोटे छोटे बच्चों को अगर खांसी आती है, कुकर खांसी आती है या कांस ऐसी ही सूखी खांसी आती है तो उसके लिए आप छोटे बच्चों को आधी चम्मच इनके पत्तों का रस में और एक चम्मच शहद मिलाकर चटाइए तो उसकी खांसी में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। इसके साथ साथ दोस्तों यह व्रण रोपण भी है। शरीर में कहीं कहीं पर भी कोई घाव हो गया है, फोड़ा फुंसी हो गई है, तो उस घाव को भरने के लिए, फोड़े फुंसी को दूर करने के लिए आप इस वन मेथी का प्रयोग कर सकते हैं। वहाँ पर इसका प्रयोग कैसे करेंगे वो भी सुन लीजिए। इस वन मेथी को ले लीजिए, इसकी पत्तियाँ, पंचांग, फल फूल जो भी मिले उसको ले लीजिए और पानी से धो लीजिए। फिर इसको साफ करके आप किसी सिलबट्टी की सहायता से बाँट पीस लीजिए और महीन से महीन चटनी से भी महीन बांटिए और उसकी लुगदी बनाकर आप क्षतिग्रस्त स्थान पर रखिए, जहाँ पर आपको घाव होए, फोड़ा हो, फुंसी हो, तो उसको यह बहुत ही जल्दी भर देगा। दोस्तों याद रखिए, इसको पीसते समय पानी नहीं मिलाना है, क्योंकि पानी की मात्रा औषधि को ख़राब कर देती है। बगैर पानी मिले ही इसका प्रयोग करना है, चाहे आप इसकी लुगदी बनाएं या फिर आप इसका स्वरस प्राप्त करें। स्वरस होता ऐसा ही है कि पानी के बगैर मिलाए ही इसको पीसा जाए और जो इसका रस निकले वह स्वरस होता है। तो दोस्तों ये थी वन मेथी के चमत्कारिक गुण जो अभी आपने जाना। आज के लिए दोस्तों इतना ही, हम फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में और कुछ नई औषधियों के साथ। तब तक के लिए तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। सत साहेब। दोस्तों जाने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि आप इन औषधियों को संग्रहित कीजिए, इनको इकट्ठा कीजिए और इनको बेकार समझकर ऐसे ही नहीं उखाड़ के फेंकिए। ये आपकी जीवन दायिनी है और ये आपकी रोगों से आपकी रक्षा करने वाली है। बस आप इसकी पहचान करें और जो जो मैं इसकी जानकारी लेकर आऊँ उन जानकारियों से आप भली बहुत परिचित भी हों। तो दोस्तों ये वन मेथी है, इसकी पूर्ण तरीक़ा से आप पहचान कर लीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।